हेलो गाइज, आपका चेतीलाल फाइनेंशियल सर्विसेज में फिर से स्वागत है। कीप इन्वेस्टिंग कीप ग्रोइंग। अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे आपको आने वाली नोटिफिकेशंस के बारे में भी पता लगता रहेगा। तो अभी हम बात करने वाले हैं Suraj Products Ltd के बारे में, जो कि एक आयरन प्रोडक्ट्स मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है। तो इस कंपनी के अगर हम पिछले एक साल के रिटर्न की बात करते हैं तो इस कंपनी ने लगभग 400% के आसपास बहुत ही शानदार रिटर्न दिए हैं, जिसमें बहुत सारे इन्वेस्टर्स ने बहुत अच्छा खासा पैसा भी कमाया है। और अगर हम इसके वैल्यूएशंस की बात करते हैं तो ये बहुत ही अच्छे और सस्ते वैल्यूएशंस पे उपलब्ध है ये कंपनी। इस वीडियो में हम इस शेयर का पूरा एक कंप्लीट एनालिसिस करने वाले हैं, पूरा का पूरा इस शेयर के बारे में जानकारी देंगे। तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर हम इस कंपनी की इस्टेब्लिशमेंट की बात करते हैं तो ये उन्नीस सौ इक्यानवे में इस्टेब्लिश्ड हुई थी। चैंपियन सीमेंट इंडस्ट्री लिमिटेड के नाम से ये कंपनी इस्टेब्लिश की गई थी और 2000 सन 2000 में इसका जो नाम है वो चेंज कर दिया गया, Suraj Products Ltd कर दिया गया। इस कंपनी की शुरुआत एक सीमेंट प्लांट से हुई थी और सब्सिक्वेंटली 2002 में इन्होंने जो अपना बिजनेस है वो डाइवर्सिफाइड कर दिया और उसके बाद ये स्पोंग आयरन मैन्युफैक्चरिंग में आ गए। और उसके बाद से यानी कि अगर हम इसके इंस्टॉल्ड कैपेसिटी की बात करते हैं तो ये 3600 ton per annum subsequently produce करते हैं आयरन और। और, और अगर हम पिग आयरन की बात करते हैं तो इसकी जो पिग आयरन की कैपेसिटी है वो 24,000 टन पर एनम है। तो देखिए कंपनी की जो क्षमता है वो बहुत ही बड़ी है, बहुत ही विस्तारित है। अगर हम कंपनी के कुछ प्रोडक्ट्स की बात करते हैं तो कंपनी का जो पहला प्रोडक्ट है वो इस तरह से, जैसे आपको इस स्क्रीन पे दिख पा रहा है, stainless steel butt wide tubes और stainless steel seamless heat exchanger tubes, mechanical polished tubes और फ्लेंजेस। और अगर हम कंपनी के ओवरऑल नेटवर्क की बात करते हैं तो कंपनी 70 कंट्रीज़ में प्रेजेंस है कंपनी की, 60 से ज़्यादा अधिक इसके नेटवर्क है। और कंपनी के अगर हम कस्टमर्स की बात करते हैं तो एंड यूज़र जैसे आपको इस स्क्रीन पे दिख पा रहा है, सेल, इफ्को, कतर पेट्रोलियम और टाटा। टाटा भी देखिए, टाटा भी इसका बहुत बड़ा कस्टमर है। थिकन थिन थाइसन कर्प, Samsung, S U P P H, K N P C और सैबिक। तो इस तरह से जो कंपनी के एंड यूज़र्स हैं, मासर्क जो कि कंटेनर, कंटेनर बनाने वाली बहुत बड़ी कंपनी है, एंडोक, एन पी सी सी। तो इस तरह से देखिए बहुत सारी कंपनी इस कंपनी के पास इसके बहुत सारे एंड यूज़र्स हैं जो इनसे माल उठाते हैं और जिनको ये माल अपना सप्लाई करते हैं और ये इनके एंड यूज़र्स हैं, जैसे आपको इस स्क्रीन पे दिख पा रहा है।
हिंदुस्तान पेट्रोलियम, एनटीपीसी, इस तरह से। और हम अप्रूवल्स की बात करते हैं तो D N V D N V G L, E A C, इन सारी कंपनीज से इस कंपनी को पूरा पूरा अप्रूवल मिला हुआ है जो पैरामीटर्स होते हैं। अगर इस कंपनी के करंट शेयर प्राइस की बात करते हैं तो एक सौ चार रुपये के आसपास ये शेयर ट्रेड कर रहा है। और मार्केट कैपिटलाइजेशन की बात करते हैं तो 119 करोड़ रुपीस के आसपास मार्केट कैपिटलाइजेशन है। और सूरज प्रोडक्ट्स के वन मंथ के रिटर्न की बात करते हैं तो देखिए वन मंथ में 40 परसेंट के आसपास बहुत ही शानदार रिटर्न इस शेयर ने दिए हैं। वहीं अगर हम पीर्स की बात करते हैं तो देखिए सूरज प्रोडक्ट प्रोडक्ट्स जो लिमिटेड है, इस कंपनी का जो पीर है, पीर कंपैरिजन है, तो वो जिंदल स्टील, टाटा स्टील और Tata Metaliks, Steel Exchange India, Jai Balaji Industries, K I C Metals, SAIL Steel, तो इन सबसे जो इसका पीर है वो ज़्यादा है, जैसे आपको इस स्क्रीन पे दिख पा रहा है। अगर हम रिवेन्यूज़ की बात करते हैं तो देखिए कंपनी का जो ईयर ऑन रिवेन्यू है 1.41% से ग्रो किया है और ट्वेंटी twenty point six eight percent के कैगर से ये शेयर यहाँ पे आज ट्रेड कर रहा है। 2021 में कंपनी का रिवेन्यू 118 करोड़ था, मार्च 2020 में 116 करोड़ और मार्च 2019 में 70 करोड़, उससे पहले 60 और 56 करोड़ रुपए। यानी कि देखिए जो कंपनी के रिवेन्यू उसमें अच्छी खासी ग्रोथ देखने को मिल रही है। अगर ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन्स की बात करते हैं, प्रॉफिट की बात करते हैं तो फाइव ईयर की कैगर के छत्तीस पॉइंट एट एट परसेंट के साथ ये शेयर ट्रेड कर रहा है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट में 18 परसेंट से ग्रोथ है। मार्च 2021 में 17 करोड़ रुपीस के आसपास ग्रोथ रही, मार्च 2020 में 14 करोड़ और मार्च 2019 में 12 करोड़। तो देखिए ईयर ऑन ईयर 18 परसेंट के आसपास ग्रोथ है। अगर ऑपरेटिंग मार्जिन्स की बात करते हैं तो यहाँ पर भी 16 परसेंट के आसपास अच्छी खासी ग्रोथ देखी गई है। कैगर की बात करते हैं तो 13 परसेंट से ग्रो की है और मार्च 2021 में 14 परसेंट, मार्च 2020 में 12 परसेंट और मार्च 2019 में 16 परसेंट के आसपास। तो देखिए जो कंपनी का ओवरऑल फंडामेंटल्स की अगर हम बात करते हैं तो वो बहुत ही अच्छे फंडामेंटल्स दिखाई देते हैं। और पैट की बात करते हैं, ये देखिए किसी भी कंपनी की बैकबोन होती है प्रॉफिट आफ्टर टैक्स। तो ईयर ऑन अगर ईयर ऑन ईयर की बात करते हैं तो 14 परसेंट से घटा है, लेकिन मार्च 2021 में 5 करोड़, मार्च 2020 में 6 करोड़ और मार्च 2019 में 3 करोड़ के आसपास कंपनी का प्रॉफिट आफ्टर टैक्स रहा है। तो कुल मिलाकर के जो कंपनी के जो फाइनेंशियल्स हैं और जो कंपनी का प्रॉफिट है वो एक ठीक ठाक से रेंज पे निकल कर के आ रहा है, इतना कुछ खास भी नहीं है, लेकिन फिर भी कंपनी की जो अगर हम प्रोडक्ट्स की बात करते हैं तो उस हिसाब से ठीक है। अगर पैट मार्जिन्स की बात करते हैं तो पैट मार्जिन्स में देखिए आठ परसेंट के आसपास डाउन है, यानी कि ईयर ऑन ईयर आठ परसेंट से डाउन है। और कैगर की बात करते हैं तो वो थर्टी परसेंट के आसपास ग्रो किए है, जैसे आपको इस स्क्रीन पे पूरा का पूरा दिख पा रहा है। अगर हम इसके ईपीएस की बात करने, अर्निंग पर शेयर की बात करते हैं तो देखिए मार्च 2021 में आठ रुपये के आसपास एक शेयर कमा करके दे रहा था, मार्च 2020 में चार रुपये और मार्च 2019 में पाँच रुपये के आसपास। तो ईपीएस भी इस कंपनी का काफ़ी बढ़ता हुआ दिखाई दिया है। और अगर हम आरओईसी की बात करते हैं, return on capital capital employed की अगर हम बात करते हैं तो मार्च 2021 में रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड 17 परसेंट से ग्रो किया, जबकि मार्च 2020 में 8 परसेंट के आसपास, यानी कि ईयर ऑन ईयर इसमें 100 परसेंट के आसपास बढ़ोतरी है। और कैगर की बात करते हैं तो 32 परसेंट के आसपास ये शेयर ट्रेड करता है, बत्तीस परसेंट की बढ़त के साथ। तो देखिए इस हिसाब से कंपनी के जो हमने ओवरऑल फंडामेंटल जो चेक किए हैं वो कंपनी के ठीक ठाक हैं, इतने ख़राब भी नहीं है। और कंपनी की जो प्रोडक्ट्स की जो डिमांड है वो भी काफ़ी अच्छी है और 60 कंट्रीज 70 कंट्रीज़ में कंपनी की प्रेजेंस भी है। अगर हम आज के शेयर प्राइस की बात करते हैं तो देखिए शेयर के अंदर अपर सर्किट लगता दिखाई दिया था पाँच परसेंट पे, हाई इसका एक सौ दस रुपये के आसपास था और लो इसका एक सौ एक रुपये के आसपास था। ओवरऑल अगर हम बात करते हैं तो देखिए दस परसेंट के आसपास का अच्छा खासा सर्किट लगा एक तरीके से देखा जाए इसके हाई लो से। और अगर हम इसके वन मंथ के रिटर्न की बात करते हैं तो देखिए वन मंथ में ये शेयर करीबन करीबन सत्तर रुपये से एक सौ दस रुपये के आसपास आज ट्रेड कर रहा है। इसी टाइम ड्यूरेशन में इस शेयर ने चौवन परसेंट के आसपास बहुत ही शानदार रिटर्न भी दिए हैं। और देखिए अगर मान के चलो एक महीने पहले जिस किसी ने भी इस शेयर के अंदर पैसा लगाया होगा तो अच्छा खासा रिटर्न भी कमाया होगा। और अगर हम सूरज प्रोडक्ट्स के वन ईयर के रिटर्न की बात करते हैं तो जैसे आपको इस स्क्रीन पर दिख पा रहा है तो देखिए एक साल के अंदर करीबन करीबन 400 परसेंट, जी हाँ 400 परसेंट के आसपास के इस शेयर ने रिटर्न दिए। शेयर चौबीस पच्चीस रुपए से लेकर के एक सौ दस रुपये तक की रैली दिखा चुका है। तो देखिए शेयर के अंदर मूवमेंट अच्छा है और शेयर के अंदर जो रिटर्न है वो भी काफ़ी अच्छा शेयर ने कमा करके दिया है पिछले एक साल में। अब बात आती है होल्डिंग की, तो देखिए प्रमोटर की अगर होल्डिंग की बात करते हैं तो प्रमोटर की जो होल्डिंग है वो 73 परसेंट के आसपास कंटिन्यू बनी हुई है। एफ I I's की बात करते हैं तो एफ I I's का बिल्कुल भी स्टेक नहीं है इस कंपनी के अंदर और डी I I's का वन पॉइंट सवा परसेंट के आसपास ही स्टेक है और अदर्स का इसमें पच्चीस परसेंट के आसपास स्टेक है जो कि अभी बरकरार है पूरा का पूरा। तो देखिए हमने पूरा का पूरा एक टेक्निकल चेक किया कंपनी का और एक फंडामेंटली भी हमने पूरी कंपनी समझी। तो कंपनी की अगर ग्रोथ की बात करते हैं तो कंपनी की जो ग्रोथ है ईयर ऑन ईयर ठीक ठाक ग्रोथ है कंपनी की और जो प्रोडक्ट्स हैं कंपनी के और वो भी प्रोडक्ट्स की जो डिमांड है वो भी अच्छी है और कस्टमर है जो कंपनी के पास, कस्टमर भी काफ़ी अच्छे हैं, एंड यूज़र जिन्हें हम कह सकते हैं। तो देखिए एक बहुत ही अच्छे खासे और सस्ते वैल्यूएशन पे ये कंपनी ट्रेड कर रही है। इस शेयर में अब करना क्या है आपको देखिए, तो पिछले अगर हम पिछले कुछ टाइम की बात करते हैं, अगर मान के चलो आपने पिछले चार पाँच महीने पहले इस कंपनी के अंदर इन्वेस्ट किया होता तो अभी आपका जो पैसा है लगभग डबल के आसपास हो गया होता। और अभी करंट लेवल्स पे हमें क्या करना है, तो देखिए ये शेयर अभी एकदम हाई लेवल पे ट्रेड कर रहा है और मार्केट में भी वॉलेटिलिटी है। और अगर हम मेटल्स की बात करते हैं तो देखिए मेटल्स के अंदर आज तेज़ी भी देखने को मिली थी, पूरा का जो पूरा सेक्टर है मेटल का जो आज चहकता हुआ दिखाई दिया। तो देखिए अभी इस शेयर के अंदर थोड़ा सा अवॉइड कर सकते हैं हम बाइंग के लिए। अगर मान के चलो आपका लॉन्ग टर्म का नजरिया है तो आप इसके अंदर बिल्कुल इन्वेस्ट करके चल सकते हैं अभी फ़िलहाल।
और अगर मान के चलो आप ट्रेडिंग पॉइंट ऑफ व्यू से ये शेयर खरीदना चाहते हैं तो आपको थोड़ा सा वेट एंड वॉच करना पड़ेगा। यानी कि अभी देखिए अपर सर्किट लग लग कर ये ऊपर चढ़ा है, तो हो सकता है कि इसमें दोबारा से लोअर सर्किट देखने को मिलेंगे। और इसमें जो एग्जैक्ट लेवल्स आएंगे वो हो सकता है मान के चलो अगर ये सौ रुपये का जो एक सपोर्ट है वो तोड़ता है तो इसमें दोबारा से आपको अस्सी रुपये तक के जो है मूव डाउन साइड देखने को मिल सकते हैं। तो इस शेयर को अभी अवॉइड करें फ्रेश बाइंग के लिए। और अगर मान के चलो आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं तो बेशक से आप बाय करके चल सकते हैं। और ट्रेडर की बात करता हूं तो ट्रेडर का पॉइंट ऑफ व्यू भी मैंने इसमें बता दिया है। और अगर मान के चलो आपको इस शेयर के ऊपर एग्जैक्ट लेवल्स चाहिए, ये डाउन साइड कहाँ तक जाएगा और ऊपर कहाँ तक जाने की अभी चेष्टा रखता है, तो ये सारा कुछ आप हमारे व्हाट्सअप ग्रुप से पूछ सकते हैं। व्हाट्सअप ग्रुप का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दिया गया है। और ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, ये एनालिसिस कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें। हम आपके लिए इसी तरह से नई नई स्टडीज़ लाते रहते हैं। और अगर आप किसी शेयर के ऊपर स्टडी चाहते हैं तो आप हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। वीडियो देखने के लिए और हमारे साथ जुड़े रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।